देखिए, जो नीतीश कुमार ना कर पाए, जो ललन सिंह ना कर पाए, जो जनता दल यूनाइटेड के बड़े बड़े दिग्गज ना कह पाए, आज नए साल के मौके पे झारखंड में Bokaro के सर्किट हाउस में राज्यसभा सांसद खीरू महतो ने कर दिया। सर ने कह दिया है कि 21 तारीख को देश के अगले प्रधानमंत्री आ रहे हैं और प्रधानमंत्री की तैयारी कर रहे हैं। हमारे साथ बात करने के लिए खुद राज्यसभा सांसद खीरू महतो है। सर, अभी आपने कहा कि देश के प्रधानमंत्री बनना तय है नीतीश कुमार को, खुद नीतीश कुमार भी अपने मुंह से ये बात ना कह पाए, ललन सिंह ना कह पाए, आपने इतना कॉन्फिडेंस में कैसे कह दिया?
इसलिए हम कह रहे हैं कि पूरे जनता दल यूनाइटेड तो चाहता ही, लेकिन पूरे देश चाह रहा है, सभी समाजवादियों, समाजवादी लोग चाह रहे हैं और जनता का उफान है कि नीतीश कुमार अगर है सो देश में प्रधानमंत्री बनेगा तभी है सो देश का कल्याण होने वाला है। नीतीश कुमार जो बिहार को करके दिखाया वो पूरे देश उसको एडोप आज भी कर रहा है। चाहे जल का नल हो, चाहे आरक्षण है सो फिफ्टी परसेंट महिलाओं को दिया, चाहे तो पैंतीस प्रतिशत अभी है सो आरक्षण है सो हमारी बेटियों को जो है सो पुलिस में बहाली वहाँ है। फिर ऐसा आप अगर गिनाएं तो फिर दूसरे तरफ इधर आए महिलाओं का आरक्षण अभी फिफ्टी परसेंट शिक्षक में दिया है। और फिर अभी जातीय जनगणना करके दिखाया जो देश में तहलका मचा हुआ है। नीतीश कुमार एक नीति और नीति है जो उनको चाहता है पूरा देश और समाजवादी से निकले हुए हैं। जॉर्ज फर्नांडिस, नीतीश कुमार, हम लोग सभी उसी से आए, कर्पूरी ठाकुर सब हम लोग वहीं वहीं से शुरू किया, लोक दल से लेकर आज जनता दल यूनाइटेड में है। इसी लेकर सब जा रहा है कि नीतीश कुमार जिस तरह से इंडिया एनडीए गठबंधन में जॉर्ज साहब को ऐसो संयोजक बनाया गया था, कन्वेनर, तब अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार बनी थी, उस तरह से इंडिया गठबंधन में भी नीतीश कुमार को संयोजक बनाया जाएगा। ये पूरे देश चाह रहा है कि इंडिया गठबंधन के संयोजक वो बनेंगे, तभी पूरे देश में एक तरफा वोट है सो इंडिया गठबंधन को मिलेगा और नीतीश कुमार देश का प्रधानमंत्री बनेंगे।
अच्छा, 2019 में जब चुनाव हुआ तो जनता दल यूनाइटेड 2000 का भी आंकड़ा पार नहीं कर पाए, तो किस विश्वास और कॉन्फिडेंस के साथ आपने मीडिया को कहा कि इस बार हम 10,000 लोग Bokaro से ले जाएंगे इस सम्मेलन?
इस समय जो उफान है आप देख सकते हैं, कार्यकर्ताओं, नेताओं, पुराने नेता, नए नेता, नए लोगों का जोश के साथ अभी नया मोड़ और अन्य जगहों में जो लोगों को उफान आया, युवाओं का, सब सब लोगों का जो स्वागत करने के लिए पहले भी हम आए Bokaro में, इसी तरह से तूफान मचा हुआ है। आज Bokaro जिला में पूरा गांव में, आपके पंचायतों में, प्रखंडों में संगठन खड़ा हो चुका है। इसलिए लोग जान रहे हैं कि अब मेरे क्षेत्र उधर है सो आपका है सो Bokaro जिला का जो पार्ट है गोमिया विधानसभा क्षेत्र, उधर भी रामगढ़ जिला से प्रभावित है, वो लोग भी उधर से कम से कम तीन हज़ार तो एक्स्ट्रा अलग से जाएगा, या इधर तो अपना दस हज़ार ये लोग बोल रहे हैं। और हमारे अशोक चौधरी ने हाँ दस हज़ार से ज़्यादा लोग है सो Bokaro जिला से जाएंगे, केवल यहाँ से जो स्थिति बन रही है।
तो मतलब टोटल टोटल लोग कितने अनुमान है आने के?
और अभी कार्यकर्ताओं ने यहाँ कहा, नेताओं ने कहा कि हम लोग है सो तेरह तारीख के बाद से, तेरह तारीख से हम लोग शुरू करेंगे।
सर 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 आप बहुत तजुर्बेदार नेता हैं, हर प्रश्न का आपके पास जवाब है, मुझे मालूम है, लेकिन जैसे ही आप राज्यसभा के सदस्य बने थे, पूरे झारखंड में लोगों में उफान आया था।
नहीं नहीं जवाब नहीं है।
कार्यकर्ता तो जनता दल यूनाइटेड का हमेशा तैयार रहता है, नेता गायब हो जाया करते हैं। कई वर्षों के बाद तो नीतीश कुमार अपना दर्शन देने आ रहे हैं। चुनाव जब नज़दीक आता है तो दर्शन देते हैं और कार्यकर्ताओं में उफान आता है। कार्यकर्ता सोचते हैं चुनाव लड़ेगा नेता, लेकिन कहाँ जाके समझौता कर लेते हैं, कहाँ कार्यकर्ताओं के मान और सम्मान को गिरवी रख देते हैं आपके बड़े नेता, पता नहीं चलता और झारखंड को भूल जाते हैं।
देखिए, ऐसी बात नहीं, हमारे नेता कभी गिरवी झारखंड को नहीं रखा है। यहाँ झारखंड में जो संस, जो संगठन बनना चाहिए, जिन लोग ने बागडोर संभाला था, वो संगठन को जिस ओर ले जाना चाहिए, ले जाने का काम नहीं किया, जिसके चलते हमारा संगठन में का ग्राफ नीचे गिरता गया। बड़े बड़े नेता बड़े बड़े मंत्री बने रहे, वो कभी आए कभी आए और कभी फिर भाग गए।
कौन दोषी है कि साथ कौन दोषी है कि झारखंड में सात सात विधायक हुआ करते थे, आज जिस विधानसभा में तीस हजार वोट आया करता था वहां तीस लोगों के साथ बैठक कर कर आपको जाना पड़ रहा है।
नहीं नहीं, ऐसी बात कहीं नहीं। कोई विधानसभा ऐसा नहीं है कि जहाँ तीस हज़ार वोट मिलता है वहाँ तीस आदमी के साथ बैठक करके जाना पड़ता है। ऐसा बात ना, आज की स्थिति कहीं ऐसा नहीं है। खीरू महतो जहाँ जाता है हर चौक और चौराहे पर सबसे पहले स्वागत होता है और उसके बाद जहाँ बैठक होती है वहाँ जगह नहीं मिलता लोग खड़ा होने के लिए। ये स्थिति आज बनी हुई है। इसलिए जनता दल यूनाइटेड पूरा झारखंड में उफान की ओर जा रहा है और आगे बढ़ते रहेगा। खीरू महतो छोड़ने वाला नहीं। दो हज़ार चौबीस का चौबीस
तो जनता दल यूनाइटेड के अध्यक्ष आ रहे हैं, पीएम आ रहे हैं,
जनता दल के जनता दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष, साथ ही साथ हम लोग मान रहे हैं कि हमारे पीएम के रूप में नीतीश कुमार बनेंगे, वो है आ रहे हैं। ये है सब प्रचार प्रसार करने का काम है।
तो आपको समझ में आ ही गया होगा कि झारखंड से इस सितारे को क्यों नीतीश कुमार ने चुनकर राज्यसभा भेजा है, क्योंकि इनके पास जो कॉन्फिडेंस है, इस कॉन्फिडेंस को कैमरे के आगे प्रस्तुत करने इन्हें बहुत अच्छी तरह से आता है। इनका तजुर्बा ही इनकी जुबान है और इनकी मजबूती। लेकिन तीस हजार विधान, तीस हजार वोट पाने वाला विधानसभा दो हजार में कैसे सिमट जा रहा है, इस पे अगर जनता दल यूनाइटेड चर्चा और परिचर्चा किया रहता तो ये स्थिति ना बनती। खैर, देश के आने वाले पीएम आ रहे हैं, खीरू महतो जैसा कह रहे हैं कि दस हजार लोगों के साथ Bokaro स्टील सिटी से रामगढ़ जाएंगे। अब तो देखने की बात होगी कि इक्कीस तारीख को दस हजार लोग जाएंगे, दस गाड़ियां जाएगी कि खीरू महतो के स्टेज पे स्वागत करने के लिए कौन-कौन लोग पहुंचेंगे। कैमरामैन भोला के साथ जीपी।